प्रार्थना कर रहा हूँ आपके राज्य के नागरीकों की भलाई के लिए प्रार्थना कर रहा हूँ पियमोदी ने कहा तेल पर केंदर ने घटाई थी एक साइस ड्यूटी जन्हित में कुछ राज्यों ने टैक्स तो घटाया लेकिन माराष्ट, पस्षिब मंगाल, जारकन, केरल, तेलंगाना समेथ कई राज्यों ने नहीं मानी बाग पियमोदी ने रूस युक्रेण युद्ध से वैश्विक संकट का किया जिक्रो कहा आर्थिक निर्नेयों में केंदर और राज्यों के बीच ताल मिल जरूर है पियमोदी ने कोरोना पर राज्यों की भूमिका को सराहा पिछले दो सब्ताह में बढ़े कोरोना केस पर किया अलट, नियंत्रण में बताई स्थते पिछले 24 गंटे में 2900 से ज़्यादा कोरोना के नए मामले पियमोदी ने जानकारी दी छे से 12 साल के बच्चों का भी अब होगा ठीका करन स्थानिय स्तर पर वेडिकल सुविधा बढ़ाने पर दिया सोड लिली में एक दिन में 1200 कोरोना के नए मामले दर्श किये गए अक्टिव केस की संख्या 4500 के पार अब बच्चों को भी मिलेगी कोरोना से सुरक्षा 6 से 12 साल के लिए भारत बायोटेक के को वैक्षिन को एमर्जनसी इस्तमाल की मंजूरी दे गए 12 साल से जाला के उम्र के बच्चों के लिए एक और वैक्सिन को मंजूरी जाइडस कैडिला की जाइको डी भी तैयार करेगी सुरक्षा खवाच बच्चों के वैक्सिनेशन को लेकर जताई खोशी वैग्यानिकों के तारिफ की मेर मुकेश सुर्यान कमिशनर और आला अधिकारियों के साथ अदल्ली के जैदपूर, सरिता विहार, मदनपूर, खादर इलाके का ले रहें जायजा मेर मुकेश सुर्यान ने किया दावा, शाहीन भाग में सरकारी जगों पर अतिक्रम्न, रोहिंग्या और बांगलादेशियों का कबजा है वही मेर मुकेश सुर्यान ने कॉंग्रेस और आम आद्मी पार्टी पर रोहिंगा और बंगलादेशियों को पनाह देने का आरोप लगाया कभी कॉंग्रेस ने और कभी आमानी पार्टी ने देश और दिल्ली के बारे में नहीं सोचा है हमेशा गुसपैटियों को बसाने काम क्या, रोंग्यों को बसाने काम क्या, बंगला देशियों बसाने काम क्या साउट जेली मेर मुकेश सुर्यान ने अतिक्रमन पर कारवाई के लिए सर्वे रिपोर्ट का दिया हवाला कहा आम आदमी पार्टी की सरकार और उनके विधायक रोहिंग गया नाइट शेल्टर्स में बसा रहे हैं पहुंचाया जा रहा है उनको राशन पाने राजस्तान में मंदिर तोड़े जाने पर बड़ी सियासी तकरार अलवर में आक्रोश रैली सरको पर उत्रे भारती जनधा पाटी और हिंदुवादी संगठन के कारेकरता जैश्रराम के गूंज है नारे मयालवर में शहीद स्मारक से कले ट्रुक तक निकाली गई आक्रोश रैली राजगर में मंदिर दुकान और मकान तोडने और नगरपाली का सभापती को निलंबन का विरोट क्योंकि शहीद स्मारक पर पहुँचे सांसत बालकनाथ और साथुसंत हजारों की भीड के साथ आक्रोश रैली के मद्दे नज़र अलवर में पॉलिस प्रशासन अलर्ट भारिस दुरक्षा के बंदोबस उत्रप्रदेश में लावड स्पिकर पर कसा शेकंजा अलग-अलग जोन में धार्मिक स्थलों से 4258 लावड स्पिकर उतारे गए 28186 धार्मिक संस्थाओं के लावड स्पिकर का वालियूम कम किया गया वरानसी जोन में सबसे जादा 1366 धार्मी किस्तलों से लाउड़ी स्पिकर हटाए गए हैं वेरट में 1215 और लखनाउ जोन में 912 धार्मी किस्तलों के लाउड़ी स्पिकर हटाए गए हैं वही शिवसेना वर्सेस नौनीत राना की नई किष्ट नौनित राणां का शीवसेन और सानसज संजयर राउट पर गंभी रारो दिल्ली पोलिस कमेशनर को चिट्ठे लेखे नौनित राणां ने संजयराउट पर जाती सुचक्षपद के स्तमाल और गाली गलोज का आरोप लगा अर्मान चालीसा पाथ विवाद में अब हिंदुत्व के मुद्दे पर लराई शुरू उद्व ठाकरे के घंटा धारी गदा धारी वाले बयान पर फर्णमेस ने किया पालटवार देवेंद्र फर्णमेस ने उद्व पर साधा निशाना मुंबाई में एक कारिक्रम के दौरान किया तंज उद्व ठाकरे ने खुद को बताया था गदाधारी फर्णमेस बोले हिंदु होने पर शर्म क्यों करें अर्मान चलिसा विवाद को लेकर केंद्री मंत्री राम दस आठवले का बयान माराश में कानून विवस्था बिगड़ रही है नवी दौराना के बत सलूकी के आरोको पर मुंबाई पोलस ने जारी किया वीडियो खार थाने में पती के साथ चाय पीती दिख रही है निरदड", यह सांसर तौनित राना के वकील का बयान बदसलोकी खार में नहीं बलकि सांता क्रूस पुलस स्टेशन भेजे जाने के बाद हुई मुंबाई पुलिस पर बदसलोकी के आरूपों को लेकर आक्शन में केंद्रू ग्रेहमंत्राले ने माराश्च सरकार से मांगा जवाब वहीं माराश्च के ग्रेहमंत्री के मुथाबिक आज मुख्य सची ग्रेहमंत्राले को सौपेंगे रिपोर्ट पुराना दमपत्ती को मुंबाई सेशन्स कोर्ट से नहीं मिली राहत जमाना थे आज का पर आदालत ने 29 अप्रायल तक सरकारी पक्ष्व से जवाब बागा नाउनीत पुराना पर संजे राहत ने उठाए सवाल कहा उन्होंने यूसुफ लकड़ावाला से लिये थे 80,000,000 लोन ट्वीट करके बोले लकड़ावाला मनी लॉंडरिंग मामले में हुआ था घरफ़तार और दाउद गैंग से भी संबंध संजे राहत के 20 फीट गड़े में दफनाने वाले बयान को लेकर नाउनीत राना ने शिकायत की नागपुर पुलिस कमेशनर को लेके चट्थी स्टी एक्ट के तहट कारवाई के मांग अमरावती में यूआ स्वाभिमानी पक्ष का शियुसेना के खलाव प्रदर्शन 20 फीट गड़ा बनाकर संजरावत के खलाव गुस्टा सहिब किया इपिजिये मजीद पवार ने बगाईर नाम लिये राना दमपत्ती पर किया वार बोले कुछ लोग जान बूच कर डाल रहे हैं बाधार बीजेपी नेता किरिट सुमया और अन्य पार्टी नेताओं की आज राजिपल से मुलागाद खुद पर हमले की शुकायत जबकि रोपर के स्स्पी दफ्तर में कॉंग्रस ने था अलका लामबा की पेशी अरविन केजरवाल के खिलाब बयान बाजी से जुड़ा मामला कॉंग्रस ने ताओं ने किया प्रदाश है और उधर रोपर में पेशी से पहले अलका लामबा ने गुरुदवारे में माथा टेका कुमार विश्वास की अर्जी फर आईकोट में हुई सुनवाई फैसला स्रक्षेथ कुमार विश्वास पर रोपर में केजरवाल के खिला बयान बाजी को लेकर दरजह केस विश्वास ने केस रद करने की दिये अर्जी दिल्ली में मुक्य मंत्री बनाम उपराज जपाल मामले में सुनवाई शुरू सॉले सिटर जनरल तुशार महताने की दलील दिल्ली को भारत के रूप में देखती है दुनिया सॉले सिटर जनरल तुशार महतान से सीजे आई ने किया सवाल अब सरकार विदान सभा के अधिकारों को लेकर क्या पीछे हट रही है लखिंपूर हिंसा मामले में मुक्यार ओपी आशीश मिश्रा की जमान अधियाच का पर दुबारा सुनवाई शुरू आज से हाई कोड की लकनव बेंच में हो रही है सुनवाई कॉपी की जाच में शिक्षकों के फर्जी बाले पर यूपी बोर्ट सक्त हाई स्कूल एंटर की कॉपी के मुल्यांकन की पहली बार हो रही है ऑनलाइन मॉनिटरिंग जोकि मुल्यांकन करने वाले शिक्षकों को हर दिन लगानी होगी एटेंडेंस तभी मिलेगा फैसर यूपी में 271 केंदरों पर हो रहा है मुल्यांकन इस बीच खबरों में बढ़ें आगे पाथ जुनको बिहार सरकार के देड़ साल के कारिकाल पर रिपोर्ट कार जारी करेंगे तेजस्वी आदो पार्टी नेताओं के साथ बैठरक में लिया फैसला गासभाद में आईमेस कालेज के लिफ्ट गिरी पांच चातर जखमी तीन की हालत नासक तो कि दिल्ली में आज राइस्वीना डैलोग का तीसरा और आखरे दिन कई मुद्दों पर होगी चर्चा देश्द्रो कानून की वैदता पर आज सुप्रिम कोट में तीन जजजस की बिंच करेगी सुन्माई पिछले साल जुलाई में सीजे आई ने उठाए थे सवाल बुरवार को जेल से बाहर आ सकते हैं लालू यादो जारकन हाई कोट ने लगाई मुहर नेचली आदालत में प्रक्रिया पूरी होने के बाद रहाई विदाएक जिगनेश मिवानी को पाँच दिनों की पुलिस हरासत में भीजा गया बरपेटा सीजे म कोट ने रद की जिगनेश की बेल किया चकाई अब खंडवा में सामरदाइक मतभीद एक क्रकिट ट्रूनामेंट के दौरान मुसलिम खिलाणियों और उनकी टीम को प्रतिबंदित करने का मामला सामने है वुजब फर्दगर में दो मुसलिम परिवार के आज सदस्तियों ने हिंदू धर्म अपनाया शुदिकरण और मंतरो चार के साथ बदला धर्म अनाश्क के और अंगाबाद में अजान के वक्त स्पीकर पर गाना बजाने को लेकर रेवे पोलिस और पीएसाई के खिलाफ केस बीजेपी ने कहा जूटा मुकदमा वापस हो नहीं तो होगा अंदूल ओके मंतरे नितीश कुमार ने सीता मड़ी में पुर्वसांसर नवल किशो राय को शदानली अर्पित की कारकर्म के दौरान पुलिस के रवये से नराज हुए कारे करता अकोला के पालक मंतरी बच्चू की बढ़ी मुश्किलें कोट ने रास्ता बनाने को लेकर पैसे के गबन में केस डर्च करने का आदेश दिया एश में अपच्यासी प्रतिशत आबादी को लग चुके कोरोना वाक्सन के दोनों डोज केंद्री अस्वास मंतरी ने जान खारी थी डौलपूर पानी के किल्लत से लोगों की बढ़ी परिशानी कई किलोमेटर से पानी लाने को मजबूर है लो जीता मडी में गेहों के खेट में उठे शोले कई एकड़ फसल तबाह दमकल की गाडियों ने पाया काप जबकि कोटा के रानपूर एलाके में देड़ साल के बच्चे को पानी टंकी में डूब कर उसकी मौत हो गई पर जनों ने हत्या की आशंका जाहिर की हिजांच के मांग नाकपुर में नबालिक शात्रा से गैंगरेप, प्रेमी पर तीन, दोस्तों संग गैंगरेप, कारोफ, पुलस ने तीनों को किया रेस्च एक ही पर लार के तीन लोगों की हत्या से दहला गोरखपुर, आपसे रंजिश में माता-पिता और बेटी की धार-धार हत्यार से काटकर हत्यार गए रात में वंगरा था के घरसादी था, वो गए रात में उसके बाद वो सब पहले से पलान बनाये थे और सब बीच रास्ते में वो सब कार दियें सब, मा वेटी और बाप को बुरखपुर में तीन हत्याओं के बाद एलाके में भारी पुलस के तैना थी, एक आरूपी गिरफतार हुआ है इसमापे बुदर कानपुर में चार लड़के गंगा में डूप गए, दो लड़कों की मृतिव हो गई है, दो को रस्क्यू किया गया बचाए दिलेगे भलसवा इलाके में कच्रे की धेर में आग लग गई धूए ने बढ़ाई मुसिबद अयोध्या में अमन्चैन भिगारने की बड़ी साजश, दो मस्जिदों समेट तीन स्थानों पर फिके गए अबद्र टिपणी वाले परचे सीसी टीवी अराजक तत्तों की हो रही है पहचान गुहाना में फिकर बाजी से परेशान दो चात्राओं ने एक युवा को पीठा वीडियो वारल प्यार के गुपाल गंज में बीच अला बुल्डोजर लालू के पैत्रे गाउं में प्रशासन ने सरकारी जमीन पर बने मकान गिराए कुडर्मा के सदर अस्पिताल में बद इंतर्जामी के खिलाफ लोगों का गुस्ता खूट गया कर्मचारियों के साथ मार पिठ हुई यूपी के ललितपुर में बेकावू बस पुलिया से नीची जागिरी हादसे में चार दोगों की मौत वई वरानसी में अब ज्यानवापी मस्जिद में हो सकेगी विडियोग्राफी कोट ने अपने पुराने आदेश को जारे रखाए करोली इंसा में 60 संपत्तियों के नुकसान पर एक करोड 20 लाख मुआवजा 17 घायलों को 11 लाख की मदद प्रशासन ने जारी किया आपर यूअक वीडियो वायराल पॉलस की कारवाई के तयारे जबकि सांगली में एरान करने वाली वारदाद चोरों ने पहले बुल्डूसर चुराया फिर उसी से एटियंग को खाडा लेकिन मशीन नहीं तूटी तो बच गए 27 लाख रुपए जन्नाई में तंजावर महत्सों के दौरान भीशन हादसा 10 लोगों की गई जान रितकों में दो बच्चे शामल महत्सों के दौरान रत खीचते वक्त हादसा हो गया रत में दोड़ा करंट करीब 50 लोगों को लगा जटका मॉस्कों में संतुराष्ट प्रमुक ने पोतिन से की मुलागा रूसी राश्पती ने मारिया पोल बूर्चा में बरबरता के आरोपों को किया खारेस कराची में चीन की फंडिंग से चल रहे टीचिंग सेंटर के पास हुआ धमा का तीन चीनी नागरिकों को समेट चार लोगों की मौत बाकस्तान और चीन को बलोच लिबरेशन आर्मी ने दी धमकी बलोच अस्तान की राह में रोडा बनने पर मजीद ब्रिगिट दोनों से लेगी बदला चीनी अधिकानियों को खास कर बनाएगी निशाना नाइजीरिया में कई शाओं को एक साथ दफना आया गया अवाय तेल रिफाइनरी में हुए धमाके में गई थी सौस से ज़ादा लोगों की जान बंबई में फिल्म भूल बुलया पार्ट टू का ट्रेलर हुआ लांच फिल्म में कार्तिकारियन और क्यारा अधवानी की एमबुमिका ट्रेलर लांच में दिखा दोनों का प्रस्टा मुंबई में फिल्म रन्वे 34 की स्क्रिनिंग, फिल्म में एक बार फिर अजय देवगन और रकुल प्रीत की जूरी नजर आए फिल्म रन्वे 34 की स्क्रिनिंग में नजर आए रिदेश और जनेरिया और काजो मुंबई में एर्पोर्ट पर नजर आइं अभिनियत्री नौरा फतही प्रश्चन सकोकोधी सेलफी पांदराथ रेस्टों के बाहर नजर आइं अभिनियत्री पद्मीनी कोलापोरी और तेजस्वनी कोलापोरी दोनों बेहनों ने फोटोग्राफर्स को दिये पोस्ट